आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, prime tv में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। आप देख रहे हैं वीकेंड चर्चा। यूपी में धार्मिक स्थलों से जुड़े विवाद अब गहराते जा रहे हैं, जहां श्रृंगार गौरी मामले में गहमा गहमी के बीच Gyanvapi मस्जिद में सर्वे की कार्रवाई हुई। तो वही चौदह मई को मस्जिद के तहखाने के चार कमरों और पश्चिमी दीवार के सर्वे भी हुए। कमिश्नर ने सर्वे की रिपोर्ट तैयार की है। सर्वे के बाद बाहर निकले विश्व वैदिक सनातन संघ के प्रमुख जितेंद्र सिंह बिसेन ने कहा कि वहां कल्पना से बहुत कुछ ज्यादा है। बता दें कि कल भी Gyanvapi मस्जिद का सर्वे होगा। अब Gyanvapi की तरह मथुरा की ईदगाह मस्जिद में भी सर्वे और वीडियोग्राफी करवाने की मांग तेज हो रही है। हालांकि कोर्ट ने इसके लिए तारीख दे दी है, लेकिन ईदगाह मस्जिद केस में जिस तरह से हाईकोर्ट ने टिप्पणी की, उससे हिंदू पक्ष का मनोबल बढ़ा हुआ है। हाईकोर्ट ने कह दिया है कि चार महीने में केस से जुड़ी सारी अर्जियों को निपटाया जाए। अब मथुरा में तेजी से मांग होने लगी है कि ईदगाह मस्जिद को कृष्ण जन्मभूमि से जल्द से जल्द हटाया जाए। हिंदू पक्षकारों ने मस्जिद के मंदिर होने का दावा करते हैं, तो वहीं अगर बात करी जाए आगरा में ताजमहल की, तो वहां पे भी कुछ ऐसे ही दावे किए जाते हैं। वहां पे भी बंद पड़े बीस कमरों को खोलने की याचिका अब तेज है। हाईकोर्ट ने याचिकाकर्ता को कड़ी फटकार लगाई है, साथ ही साथ जो इतिहास है उसे पढ़ने को भी कहा है। लेकिन कई बड़े सवाल खड़े होते हैं कि क्या ऐसे कोई रहस्य हैं जो कि छुपे हुए हैं, जो इतिहास है वो क्या कुछ अलग है, हमने कुछ अलग इतिहास पढ़ा है। इन सभी तमाम चीजों के बारे में अब सवाल उठने लगे हैं कि आज अचानक से ही क्यों ये मुद्दे उठ रहे हैं, क्यों अचानक मस्जिदों में मंदिरों का इतिहास मिल रहा है, क्यों ये सवाल उठ रहे हैं अचानक ही, क्यों सभी धार्मिक आस्था से जुड़े मुद्दे देश में उठाए जा रहे हैं, माहौल क्यों बदल रहा है देश का, धार्मिक आस्था से जुड़ी मंदिर हो या मस्जिद हो उसको लेकर विवाद क्यों उत्पन्न हो रहे हैं, कोर्ट के पास क्यों ये मामले जा रहे हैं और इन्हीं सब चीजों को लेकर कई बयानबाजियां भी तेज हो गई है। क्या कुछ कहा जा रहा है पहले वो सुनिए, फिर चर्चा की शुरुआत करेंगे।
वाराणसी में सिविल न्यायालय के द्वारा एक आदेश किया गया था, जिसके अंतर्गत Gyanvapi मस्जिद परिसर और उसके आसपास के क्षेत्रों में एक कोर्ट कमीशन की कार्रवाई की जानी चाहिए थी। कोर्ट कमीशन की कार्रवाई न्यायालय के आदेश के अनुसार शनिवार को आज आठ बजे से लेकर बारह बजे के बीच में की गई। इसमें सभी पक्षकार, उनके एडवोकेट और उनके सहायक मौजूद थे। इसमें सरकार की तरफ से भी जो पक्षकार राज्य सरकार है, जिला अधिकारी वाराणसी हैं, पुलिस कमिश्नर वाराणसी हैं और काशी विश्वनाथ मंदिर ट्रस्ट हैं, इन चारों के वरिष्ठ अधिकारी जो प्रतिनिधि हैं वो भी सर्वे के दौरान मौजूद थे।
आज के सर्वे की विशेषता ये रही कि बहुत ही शांतिपूर्वक तरीके से ये सर्वे पूरा हुआ। सभी पक्षों ने न्यायालय के आदेश का पालन किया। लगातार चार घंटे सर्वे करने के उपरांत लगभग पचास प्रतिशत से अधिक परिसर का सर्वे पूरा हो चुका है। चूँकि सर्वे की कार्रवाई गोपनीय कार्रवाई है और कोर्ट की ये बेसिकली निगरानी में हो रही है, इसलिए ये जानकारी नहीं दी जा सकती कि कौन कौन से स्थानों का सर्वे किया गया और वहाँ क्या क्या मिला, लेकिन सभी पक्षकार इससे संतुष्ट थे।
कोर्ट कमीशन के द्वारा ये निर्णय लिया गया है कि इस कार्रवाई को कल भी जारी रखेंगे और हम लोगों को जो निर्देश था माननीय न्यायालय का कि एक आदर्श व्यवस्था दी जाए जिसमें कोर्ट कमिश्नर के द्वारा कमीशन की कार्रवाई सुचारू रूप से कर सकें, इसमें दोनों पक्षों ने भी सहयोग किया है।
तो यूपी में धर्म युद्ध देखने को मिल रहा है। मंदिर और मस्जिद के बीच कई बड़े सवाल खड़े हो रहे हैं, लेकिन एक बड़ा सवाल ये भी है कि जब ईश्वर एक है तो फिर मंदिर मस्जिद में मतभेद क्यों? मस्जिद में अचानक कैसे मंदिरों के अवशेष मिलने लगे? अगर अवशेष मिल रहे हैं तो विवाद क्यों? कई बड़े सवाल खड़े हो रहे हैं। क्या इसे राजनीतिक रूप भी दिया जा रहा है? क्या चल रहा है इस वक्त देश में? आज इसी पे हम चर्चा करेंगे कि जब कहा जाता है ईश्वर एक है तो फिर विवाद नहीं होना चाहिए। अचानक से ही सारे दस्तावेज खंगाले जा रहे हैं, इतिहास के दरवाजे जो बंद हैं अभी तक उन्हें खोलने की मांग उठ रही है। आखिर इसके पीछे की वजह क्या है? क्यों इससे पहले किसी की नींद नहीं खुली और इन मामलों पे जांच नहीं हुई? अचानक ही क्यों कोर्ट के दरवाजे खटखटाए जा रहे हैं? और इसी पे चर्चा करने के लिए हमारे साथ चार पैनलिस्ट जुड़ चुके हैं। विवेक श्रीवास्तव जी हमारे साथ जुड़ चुके हैं बी जे पी से, बिलाल खान जी सपा से जुड़ चुके हैं, उमर मोहम्मद आजम खान जी मुस्लिम स्कॉलर के तौर पे जुड़े हैं और उदय शंकर मिश्रा जी हिंदू स्कॉलर के तौर पे हमारे साथ जुड़े हैं।
उमा उमाशंकर मिश्र।
जी, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारी इस चर्चा में। तो सबसे पहले शुरुआत करेंगे विवेक श्रीवास्तव जी से। विवेक जी, दस्तावेज खंगाले जा रहे हैं, अचानक ही इतिहास के पन्नों को पलटा जा रहा है, इसके पीछे की वजह क्या है?
देखिए शिखा जी, ये विषय बहुत समय से विचाराधीन थे और सब लोग जानते हैं कि Gyanvapi का विषय है, चाहे मथुरा में श्री कृष्ण जन्मभूमि का विषय है, वहाँ जो भी जाएगा अगर उन अंधा भी है तो दीवारों को टोके बता देगा कि जो यहाँ पे मस्जिद निर्माण हुआ है वो हिंदू मंदिरों के भग्नावशेषों पे हुआ है।
जी।
वहाँ के दीवारों पे आज भी हिंदू प्रतीक चिन्ह स्थित है। और काशी का जो विषय है Gyanvapi मस्जिद का, इसको ये मस्जिद कहते हैं, हालांकि इन्हें नहीं कहनी चाहिए, वहां पर अंदर श्रृंगार गौरी की पूजा के लिए एक दिन वर्ष में अनुमति दी जाती है।
जी। जी।
आप जानती हैं हमारे जो भी मंदिर होते हैं, जो भी मूर्तियां होती हैं, उनमें प्राण प्रतिष्ठा होती है और फिर उनका नियमित पूजन आवश्यक है। जिन महिलाओं ने नियमित पूजन की अनुमति मांगी है,
जी।
उस विषय पे यहाँ पे सर्वे का औचित्य बना है जाकर। और अभी तक सर्वे में जो रुकावटें विरोधी पक्ष द्वारा दी गई, आज जिस तरह से पचास प्रतिशत सर्वे वहां से बयान आ रहा है अधिकारियों का कि कंप्लीट हो गया, कल भी सर्वे रहेगा।
जी।
और हिंदू पक्ष के वकील का बयान है कि कल्पना से अधिक साक्ष्य मिले हैं तहखानों से, तो ये शुभ संकेत है। जो हम कहते थे, जो हमारे हमारी जहां आस्था थी, उस आस्था पे कानून भी अपनी मोहर लगाने की स्थिति में आ रहा है। और हम संविधान को मानने वाले लोग हैं, इसीलिए इस समस्या का समाधान कानून के दायरे में ढूंढ रहे हैं। बाकी जिन्होंने इस समस्या को जन्म दिया था, उन्होंने कोई कानून का पालन नहीं किया था। ये मंदिर हमारे आदिकाल से थे, उनको तोड़ करके हम पराजित थे। हमारे पराजय पे अपनी एक मुहर लगाने के लिए उन्होंने इस तरह का हमको पददलित दिखाने के लिए ये कार्रवाई की थी।
जी।
आज जब हम अपने उस सनातन संस्कृति के उत्थान की ओर बढ़ रहे हैं, तो उस रास्ते पर ये जो हमारे आदिकाल से आस्था के केंद्र हैं, उनका पुनर्जीवन, उनका पुनर्प्रतिष्ठापन आवश्यक हो जाता है। उसी दिशा में ये कार्रवाइयाँ हो रही है।
जी। आजम खान जी, मैं आपसे जानना चाहूंगी कि जब वीडियोग्राफी की बात हुई तो इतना विरोध क्यों हुआ? क्योंकि सभी को पता है कि वो मंदिर से जुड़ा हुआ है Gyanvapi, वहां पे अवशेष तो मिलेंगे ही मिलेंगे, तो इतना विरोध क्यों?
नहीं, आपने ये कैसे कह दिया वहाँ अवशेष मिलेंगे ही मिलेंगे? अभी तो मसला जांच का है।
जी, लेकिन वो मंदिर से जुड़ा हुआ है।
आ,
पहले कहा जाता है कि वो पूरा एक ही परिसर हुआ करता था, अब वहां पे जांच हो रही है, तो विवाद क्यों?
जी,
अगर वहां पे साक्ष्य नहीं भी है तो वहां पे जांच करने की पूरी इजाजत दी जानी चाहिए थी, लेकिन विरोध क्यों हुआ?
अभी तक कोई विरोध इस समय जहाँ तक हमको पता है कि पिछली बार ऐसा हुआ था कि वहाँ विरोध हुआ था, लेकिन आज और कल भी हो सकता है कि वहाँ विरोध बिल्कुल भी ना हो।
जी। जी। जी।
आज इस प्रकार से शांतिपूर्वक ढंग से वहाँ पर वीडियोग्राफी हुई है कोर्ट के निर्देशानुसार, वहाँ पर अभी भी कोई भी विरोध नहीं है।
जी। जी।
हाँ, ये ज़रूर है कि भाई देखिए, इस्लाम जो कहता है, इस्लाम में कभी भी ये नहीं कहा गया है कि किसी भी विवादित जगह पे नमाज अदा की जाए, लेकिन ये मसला बहुत सालों से कोर्ट के विचाराधीन है और इसमें एक लोगों ने कहा कि साहब साल में एक बार गौरी श्रृंगार की पूजा की जाएगी।
जी। जी।
वो सही था कि गलत था ये तो मुझे नहीं पता, लेकिन ये कानून बन गया कि साल में एक बार ही होगी।
आज ये जो पांच महिलाओं ने जा करके कोर्ट में ये अपील की है कि हमको रोज़ाना पूजा का अधिकार दिया जाए, तो उसमें कोई गलत नहीं है, क्योंकि पूजा का अधिकार सभी को है, किसी को मना नहीं किया जा सकता।
जी
लेकिन मैं आपको एक बात बता दूं कि पहले भी इसी तरह का मसला बाबरी मस्जिद का था और ये मस्जिद का मामला जब ये राम जन्मभूमि के मामले में तब्दील हुआ तो वहाँ पर ये बात कही गई थी कि ये लोअर कोर्ट से मामला चला, तो सालों तक ये मामला चला था।
जी
तो आज मैं यहाँ बैठा हूँ, मैं ये बताना चाहता हूँ आपके माध्यम से पूरे देश की जनता को, क्योंकि आपका जो ये चैनल है पूरा देश देखता है, तो जब पूरा देश देखता है तो पूरा देश को मैं ये बताना चाहता हूँ कि ये मसला जिस तरह से सरकार सरकार वर्तमान सरकार कार्रवाई कर रही है कि वो भी अनधिकृत कोई भी निर्माण है तो उसको तोड़ दिया जाता है।
जी जी
तो मैं चाहता हूं कि भाई इसमें देरी ना की जाए, क्योंकि अगर कोई मसला है सरकार की नज़र में, कोर्ट की नज़र में कि ये गलत है या सही है, अगर गलत है तो उसमें समय बर्बाद ना करें, उसको तोड़ दें।
जी जी
क्योंकि अगर जब जब तक तोड़ेंगे नहीं, ले दे करके तोड़ने के बाद ही पता चलेगा कि वहाँ पर मंदिर थी या मस्जिद थी। वर्तमान समय में उसको GyanvapiMasjid कहा जाता है।
जी
मैं आपके माध्यम से पूरे देश को कहना चाहता हूं कि साहब अगर मंदिर है या मस्जिद है, अब ये मामला न्यायालय में चला गया है, ये बहुत पुराना जख्म, देखिए कोई जब पुराना घाव हो जाता है तो उसको ऑपरेशन किया जाता है।
जी जी बिल्कुल।
आप ये मान के चलिए इसको ऑपरेशन ही के माध्यम से हल किया जा सकता है। बहुत दिनों तक भारतीय हिंदू समुदाय को इसमें उस तरह से नहीं रखा जा सकता है कि वो इसी तरह से परेशान रहे कि वो पूजा करेंगे कि नहीं करेंगे, जिस तरह से राम मंदिर वाले मामले में हुआ।
जी बिल्कुल।
मैं राम मंदिर और बाबरी मस्जिद वाले मामले को बार बार कहूंगा कि सालों लग गए उसके मामले को हल करने में और लाखों लोग उसमें मर गए, राजनीति हुई।
जी
अब मैं नहीं चाहता इसमें कोई राजनीति हो। जिस प्रकार से वीडियोग्राफी का आदेश हो हुआ है, मैं तो चाहूंगा उसका ध्वस्तीकरण का आदेश हो और उसमें देखा जाए कि वाकई वहां नीचे मंदिर है कि नहीं है, क्योंकि दूध का दूध और पानी का पानी तभी हो पाएगा जब तक उसमें जो है बाबा जी का बुलडोजर नहीं चलेगा। बुलडोजर तो बहुत चला है बाबा जी का, तो इस मामले में क्यों नहीं चला?
जी
इसमें वीडियोग्राफी क्यों हो रही है?
लेकिन इससे कई लोगों की आस्था भी तो जुड़ी है, हिंदू मुस्लिम दोनों ही पक्ष की आस्था जुड़ी है, वहां पे नमाज भी होती है, पूजा भी होती है।
नहीं, वो आस्था आस्था नहीं मैडम, आस्था नहीं मैडम मैडम आस्था तो बाबरी मस्जिद में भी थी, लेकिन मामला क्या हुआ, हल क्या हुआ?
जी
मुसलमानों ने स्वीकार कर लिया अंतिम में कि वो बाबरी मस्जिद नहीं थी, वो राम जन्मभूमि थी।
जी जी
जब हाई कोर्ट ने, सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दे दिया तो खामोशी से बड़े प्यार से हमारे देश के मुसलमानों ने, मैं सलाम करता हूं अपने देश के मुसलमानों पर कि उन्होंने स्वीकार कर लिया कि भैया ये जो है अब सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया तो ठीक है।
जी। जी। जी।
आज की डेट में वहां पर राम मंदिर का निर्माण हो रहा है और सबको स्वीकार है।
जी।
तो इस मामले में अब वीडियोग्राफी होगी, उसके बाद मामला हाई कोर्ट में जाएगा, फिर यह मामला सुप्रीम कोर्ट में जाएगा। तो मैं ये निवेदन करता हूं सभी से, भैया देश के विकास के हित में ये सब नहीं है, हमको देश का विकास देखना है।
जी।
और अगर कोर्ट चाहे तो ये जो वीडियोग्राफी की जहां अच्छा होता, मैं कोर्ट के किसी भी डिसीजन पर, किसी भी निर्णय पर कोई आपत्ति नहीं जता रहा हूं, लेकिन मैं एक निवेदन कर रहा हूं कि उसकी आदेश ये होता कि उसको तोड़ के देख ही लिया जाता, तभी अभी then and there इसका मामला फाइनल हो जाता कि वहां मस्जिद है कि मंदिर है।
जी। जी, यानी कि आपके लिए सुप्रीम कोर्ट का फैसला सर्वोपरि है। उमा शंकर जी, आपसे जानना चाहेंगे कि याचिका तो डाल दी गई है और लगातार ये बात भी कही जा रही है वहां पे मंदिर है, और जिस तरह से आजम खान जी ने कहा है कि उनके लिए सभी फैसले सम्मानपूर्व वो, वो सभी स्वीकार करेंगे, आप क्या कहेंगे इस पे?
यस।
देखिए, बड़ा अच्छा लगा किसी कार्यक्रम के बीच में और बड़े अच्छे लोग बैठे हुए हैं, कोई विवादित नहीं बैठा हुआ है, कोई विवादित बातें नहीं होती।
जी।
जब भी डिबेट होता मैं देखता हूँ अक्सर लोग लड़ते रहते हैं, लेकिन बंधु ने इतना सुंदर अपनी बात को प्रकाश में डाला और पूरी अपने समाज से संबंधित शिक्षित वर्ग का इन्होंने परिचय दिया।
जी।
देखा कहा जाए तो सच्चाई कहा जाए, अगर कोर्ट के अधीन है या कोर्ट अगर उसमें दिलचस्पी ले रहा है, कोर्ट के द्वारा अगर कार्रवाई हो रही है, दोनों वर्ग के लोग, शिक्षित वर्ग के लोग उसमें भाग ले रहे हैं, दोनों पक्षों के वकील भी भाग ले रहे हैं, सब कुछ हो रहा, आम जनमानस के सामने हो रहा है और जो भी होगा पाक साफ हो जाएगा।
जी। जी।
देखिए, जहां तक हम लोगों को लगता है या शुरुआती दौर से हम लोग सुने हैं या जो भी यहाँ पर इतिहास पढ़ा गया है उसमें यही सुनने को मिला है कि वो मस्जिद नहीं था, पहले मंदिर था। और अभी भी जब भी मैं जाता हूँ, बल्कि हर महीने में प्रभु कृपा से जाने का मौका मिलता है, जब भी मैं वहां पर गया मुझे कभी भी अंदर से एहसास नहीं हुआ कि वो मस्जिद है।
जी।
देखिए, आप विवादित बात नहीं, मेरा विवाद से कोई संबंध नहीं है, हम किसी हम राजनीतिक मुद्दे से संबंधित नहीं है, मेरा कार्य क्षेत्र मेरा धर्म से संबंधित है।
जी। जी, सबका अपना अपना मत है।
लेकिन जो मैंने वहां पर देखा मुझे बड़ा एक अच्छा लगा, वहां का वाइब्रेशन है, मेरा ऑरा, हमारा ज्योतिष का विषय मैंने देखा ऑरा वहां पूरा पॉजिटिव एक मंदिर से संबंधित आता है।
जी। जी।
वो चीज कहना क्या चाहेंगे आपसे कि जो भी है देखिए कोर्ट के अधीन है और वहां पर शिक्षित वर्ग के लोग, और बड़ा अच्छा लगा। अभी सुलझा हुआ मैं आपकी बात को सुन रहा था, इतना सुंदर लगा, मुझे लग रहा सब कुछ जो होने वाला बहुत अच्छा होने वाला है और बेटर होगा जो भी होगा और तथ्यात्मक होगा, जल्द से जल्द होगा। मुझे लग रहा कोई विवाद का इस बार रास्ता नहीं बनेगा।
जी, बिलाल जी, आप क्या कहेंगे जिस तरह से एक एक करके अलग अलग मुद्दों को उठाया जा रहा है? राम मंदिर का मुद्दा तो सुलझ गया, लेकिन बाकी मस्जिदों पे भी कहीं ना कहीं जांच की मांग उठ रही है, आप किस तरह से देखते हैं?
देखिए, मैं सबसे पहले तो मैं इस आपके चैनल के माध्यम से ये बताना चाहता हूँ लोगों को कि उत्तर प्रदेश में सबसे जो महंगाई के मुद्दे पे कोई बात नहीं करने के लिए तैयार है, जितना अपराध जो बढ़ चुका है उस पे कोई बात करने के लिए तैयार नहीं है, बेरोजगारी जितनी छाई है उत्तर प्रदेश के अंदर चाहे पूरे भारत के अंदर, उस पे कोई बात करने के लिए नहीं तैयार है।
जी। जी।
ये केवल बस चुनावी एजेंडा और चुनावी मुद्दा जो मोड़ देता है, दो हज़ार चौबीस का चुनाव नजदीक आ चुका है, उस मुद्दे को तूल दिया जा रहा है मंदिर मस्जिद को कि उसी में जनता उलझी रहे और हमसे महंगाई पे और बेरोजगारी पे, भ्रष्टाचारी पे, इस पे कोई सवाल हमसे ना कर सके।
जी जी आजम जी, आप कुछ कहना चाहते हैं?
जी, मैं ये कहना चाहता हूँ कि इस मुद्दे पर हमारे बगल में जो महानुभाव बैठे हैं वो हिंदू और सनातनी धर्म से हैं।
जी जी जी
ये वो इस मसले को बारे में सोचते होंगे और अब कभी भी तक उन्होंने भाजपा की बात नहीं की है और ना भाजपा के लाभ की बात की है।
जी
जो हमारे बगल में बैठे हुए श्रीमान, मैं उनका स्वागत करता हूँ इस कार्यक्रम में, क्योंकि उन्होंने जो बात कही है, लेकिन ये पॉलिटिकल मामला नहीं है, ये मामला है धार्मिक।
जी, बिल्कुल जी।
इसमें आप अगर समाजवादी पार्टी के लोगों को बुलाएंगे, मैं उनकी आपत्ति नहीं करता, उनको आपने बुलाया है वो उनका स्वागत है, लेकिन ये मसला पार्टी का नहीं है, ये टोटल मामला धार्मिक है।
जी, जी, जी। धार्मिक तो है, लेकिन कई सवाल भी उठते हैं सर।
अगर आप आप नहीं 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 देखिए, सवाल नहीं, सब सब धार्मिक मामला है।
जी बिल्कुल।
अगर आप इस मामले में Gyanvapi मस्जिद कमेटी के लोगों को भी बुलाते और बनारस के जो मुस्लिम समुदाय के लोगों उनको भी आप आवाज़ देती तो वो अपनी बात कहते।
जी जी,
हमको पता है कि बनारस के लोग बहुत शांतिप्रिय मुसलमान हैं, वो कभी भी किसी भी विवाद में देश का विकास को रोक के रा, रास्ते में रोड़ा नहीं बनना चाहते हैं।
जी, जी।
लेकिन जब कभी भी इन मुद्दों पर अगर आप पॉलिटिकल, जैसे हमारे बगल में बैठे हैं श्रीमान, मैं उनका फिर स्वागत कर रहा हूँ क्योंकि उन्होंने अभी भाजपा की बात नहीं की, लेकिन अब बगल में बैठे हुए हमारे जो समाजवादी पार्टी के हमारे मित्र हैं, उन्होंने मुद्दा महंगाई और बेरोजगारी पे जोड़ दिया।
जी जी, जी।
इस हम आपने हमको महंगाई और बेरोजगारी मुद्दे पे नहीं बुलाया, आपने मुझको बुलाया, आमंत्रित किया है कि साहब ये जो मसला है इसका हल कैसे होगा और इसमें कैसे शांतिपूर्वक ढंग से हल हो जिसमें देश का विकास भी चलता रहे और ये काम भी होता रहे।
बिल्कुल, जी,
तो ऐसे में किसी राजनीतिक पार्टी के लोगों को अगर आप बुलाएंगे, जैसे कि आपने विवेक जी को अभी आमंत्रित किया, विवेक जी भी एक भाजपा के कार्यकर्ता के रूप में हैं, विवेक जी हमारे भी बहुत ही, उनको मैं बहुत सम्मान करता हूं, लेकिन विवेक जी का भी जो बात है उससे मैं सहमत नहीं हूं, क्योंकि वो अपनी पार्टी के हित में बयान देंगे।
जी, जी, बिल्कुल। जी,
वो मंदिर और अपने हिंदू धर्म के बारे में उन्होंने नहीं कहा कि हिंदू धर्म, वो एज ए हिंदू अगर मुझसे बात करें, एज ए सनातनी वो मुझसे बात करें तो मैं उनकी बात सुनूंगा, लेकिन अगर वो आप उनको बुलाई हैं इस कार्यक्रम में एज ए भाजपा के प्रवक्ता के रूप में, तो अब वो भाजपा के प्रवक्ता के रूप में उनकी क्या राय है, मैं उसको बिल्कुल भी सुनने को तैयार नहीं हूँ।
जी जी, जी। लेकिन आजम जी, सर, इस वक्त सत्ता में इस वक्त सत्ता में बीजेपी है और जो भी माहौल है।
नहीं, मैं बिल्कुल भी उनकी नहीं, मैं किसी भी भाजपाई और किसी भी सपाई को बात को सुनने को तैयार नहीं हूँ।
जी
ये मामला हिंदू और मुसलमान की आस्था को लेकर के है और जहां पर आस्था होती है, मैंने आपसे पहले भी कहा कि ये मामला जो है अगर इसको डिले करेंगे तो देश में नुकसान होगा, आर्थिक, सामाजिक और शैक्षणिक।
जी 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 जी
इसमें क्या नफरत पैदा होगी।
जी
हम नहीं चाहते हैं कि फिर से जिस प्रकार से बाबरी मस्जिद को लेकर के नफरत का फैला हुआ और नफरत की राजनीति हुई और लोगों ने लोगों ने नफरत की और लोगों ने इस पर पूरी पूरी राजनीति की, चाहे वो कांग्रेस हो, चाहे भाजपा हो और चाहे समाजवादी पार्टी हो, चाहे वो बहुजन समाज पार्टी हो, सबने इसका फायदा उठाने का प्रयास किया।
जी बिल्कुल, ले मैं आपकी बात से सहमत हूँ। जी जी बिल्कुल
लेकिन किसी ने भी ये नहीं सोचा कि देश हित में क्या होना चाहिए। तो आज देश हित में ये होना चाहिए कि इस तरह के सारे मुद्दे को
जी
सभी लोगों को, सभी पॉलिटिकल पार्टियों को मिल करके हल करने की कोशिश करनी चाहिए। इस मुद्दे के अतिरिक्त कोई बात ना करें।
जी
ये मेरा सभी भाइयों से, चाहे हमारे सपाई भाई हमारे पास में बैठे हुए हैं और चाहे हमारे भाजपाई भाई विवेक जी बैठे हुए हैं, मैं उन सब से निवेदन करता हूं कि कृपया पॉलिटिकल व्यू मत दें, एक राष्ट्रीय हित में बात करें।
जी
ये बात करें कि हिंदू हिंदू नहीं, हम भी भारतीय हैं, हम मुस्लिम नहीं, हम भी भारतीय हैं और भारत का विकास कैसे होगा, कैसे संभव होगा, उस बारे में विचार होना चाहिए।
जी जी आजम जी, मैं आपकी बात से सहमत हूँ, लेकिन हम यहाँ पे पक्ष और विपक्ष दोनों का पक्ष भी तो जानेंगे। जो इस वक्त देश में सर सर यहाँ इस वक्त उत्तर प्रदेश में जिस तरह से जी,
तो समाजवादी पार्टी विपक्ष नहीं है इस मामले में। आपने जो सम... नहीं, इसमें भाजपा विपक्ष नहीं है। मैं अब आपको बता दूं ना, वहां पर भाजपा के लोग विपक्ष कर रहे हैं, ना भाजपा के लोग विरोध कर रहे हैं।
लेकिन जो हालत है इस वक्त देश में जी,
नहीं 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 नहीं, देखिए वहां पर जो हमने देखा है बनारस में Gyanvapi मस्जिद के मामले में, ना वहां भाजपा का आदमी खड़ा के विरोध कर रहा है, वहां नहीं, वहां पर एक एक कोर्ट के द्वारा नामित वकील कमिश्नर गया है, वो भाजपाई नहीं है, वो सपाई नहीं है, वो कांग्रेसी नहीं है।
जो इस वक्त उत्तर प्रदेश में स्थिति है, शांतिपूर्ण तरीके से जो सब कार्यक्रम संभाला जा रहा है, उसमें बीजेपी का योगदान भी है, सत्ता का योगदान है। जी जी
अब उसके बारे में अगर कोई बात कहे कि साहब मैं इसका विरोध कर रहा हूं, तो फिर देखिए वो कानून का उल्लंघन है।
जी बिल्कुल, लेकिन क्या सत्ता का पक्ष जानना वो किस तरह से काम करेगा और किस तरह से सभी चीजों में समन्वय बैठाएगा, क्या ये जानना जरूरी नहीं है?
तो सत्ता के पक्ष को आप यहाँ बुलाना चाहिए आपको। यहाँ सत्ता का पक्ष कौन है? आपने विवेक जी को बुलाया है, सत्ता का पक्ष वो बयान देंगे, लेकिन सत्ता का पक्ष तभी वो कह सकते हैं जब वहां पर न्यायालय का आदेश नहीं होगा।
जी जी
अभी न्यायालय ने आदेश किया है और न्यायालय द्वारा जो भी आदेश किया गया है उसी प्रक्रिया पे कार्य किया जा रहा है।
जी
वहाँ कहीं भाजपा के आदेश का क्रिया नहीं किया जा रहा है, वहाँ सपा का विरोध नहीं किया जा रहा, वहाँ कोई समाजवादी पार्टी का कार्यकर्ता खड़ा हुआ नहीं मिलेगा।
जी
तो ऐसे में ये किसी पॉलिटिकल पार्टी का मुद्दा नहीं है, ये मामला देश हित के लिए।
जी ठीक है, हम पैनलिस्ट के ऊपर बाद में चर्चा करेंगे, हम अपने मुद्दे को आगे बढ़ाते हैं। सबसे पहले इस बात को हम जानना चाहेंगे आजम जी आपसे कि जो कुछ अभी तक नियम कानून है कि कहाँ पे मस्जिद होनी चाहिए और कहाँ पे नहीं, क्योंकि ऐसा कहा जाता है जो विवादित जगह होती है वहां पे नमाज नहीं पढ़ी जाती, इसके बारे में भी जानकारी चाहेंगे।
मैं मैडम आपसे साफ बता दूं, अगर कहीं भी पूरे देश में, पूरे दुनिया में इस्लाम में इसकी सख्त मनाही है और एकदम स्पष्ट कह दिया गया है कि अगर कहीं भी कोई विवाद है तो भाई वहां नमाज नहीं हो सकती।
जी जी जी
लेकिन ये विवाद स्थापित होना चाहिए। आपके कहने से या फिर विवेक जी के कहने से या हमारे माननीय जो सदस्य यहाँ बगल में बैठे उनके कहने से विवाद नहीं होगा।
जी जी
अब ये मामला जो है कोर्ट में गया है, तो कोर्ट का मतलब ये नहीं है कि ये क्लियर हो गया है कि वहां मंदिर है, ये क्लियर हो गया कि वहां मस्जिद है।
बिल्कुल। जी
अब ये एक न्यायालय की प्रक्रिया होगी, उसी आधार पे एक लड़ाई, एक अपनी बातें कही जाएंगी।
जी
तो ऐसे में कोई आदमी ये नहीं कहता, अगर कोई आदमी ये कहता है कि वहां मंदिर है तो भी गलत, अगर कोई कहता है वहां मस्जिद है तो भी गलत, क्योंकि जब मामला न्याय में चला गया, न्यायिक प्रक्रिया में चला गया, तो जो न्याय प्रक्रिया के द्वारा जो आदेश होगा कि यहाँ मस्जिद है कि मंदिर है या फिर यहाँ पर जो है गुरुद्वारा है या यहाँ पर चर्च है, तो इस मामले में जो आदेश होगा मुझे पता है पूरे भारत के नागरिक उसको स्वीकार करेंगे, उसी प्रकार से स्वीकार करेंगे जिस प्रकार से बाबरी मस्जिद राम जन्मभूमि के मामले को स्वीकार किया था।
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल। विवेक जी, मैं आपसे जानना चाहूंगी कि आखिर आजम जी आपसे इतना नाराज क्यों हैं?
देखिए, आजम जी जो पक्ष रख रहे हैं वो अपना पक्ष रख रहे हैं।
जी
भारतीय जनता पार्टी का वो पक्ष नहीं रख रहे हैं।
जी
भारतीय जनता पार्टी सत्य बात है कि अभी इस में कहीं पक्ष विपक्ष की भूमिका में नहीं है, परंतु सरकार सारे विषय पे मॉनिटर कर रही है, सारी स्थितियों पर नजर बनाए हुए है।
जी
और चूंकि आज सरकार के पक्ष से भी लोग उसमें मौके पे मौजूद थे, और ऐसे में जो रिपोर्ट आ रही है, पचास प्रतिशत सर्वे का काम पूरा हो चुका है और कल भी सर्वे होगा।
जी जी।
सर्वे जिस तरह से अपने परिणाम को प्राप्त होगा, स्थितियां उसी हिसाब से स्पष्ट होती चली जाएंगी। मैंने जो कहा, वहां जो भी गया होगा, जिसने भी देखा होगा, जैसे उमाशंकर जी भी कह रहे थे, वहां जाने पर ही साफ दिख जाता है कि Gyanvapi की परकोटे मंदिर की दीवारों के ऊपर निर्मित है।
जी
मंदिर की दीवारों पे हिंदू प्रतीक चिन्ह स्पष्ट दिखाई देते हैं।
जी।
और सबसे बड़ी बात यह है कि वहां पे श्रृंगार गौरी की वर्ष में एक दिन पूजा की अनुमति है।
जी।
तो जहां पे पूजा हो रही है वहां पे तो नमाज पढ़ी नहीं जा सकती। आजम जी बैठे हैं, इनसे पूछ लीजिए, क्या ऐसी जगह पे नमाज इनकी पाक मानी जाती है?
जी।
क्या वो नमाज कबूल होती है? तो जब ऐसी जगह आप नमाज पढ़ रहे हैं तो उसको उसको उस, उस, उसको विवादित ही तो कहा जाएगा। जब वहां एक दिन वर्ष में हो रही है और हम नियमित पूजा का अनुमति मांग रहे हैं, तो ऐसे में मुस्लिम पक्ष को भी समझदारी दिखाते हुए उस जगह से अपने दावे को वापस लेना चाहिए और उस स्थान का हस्तांतरण हिंदू पक्ष के पक्ष में हो जाना चाहिए।
जी।
जो मेरा विवेक है, जो मेरे विचार हैं, और यही सबसे सुंदर तरीका होगा इस विवाद को समाप्त करने का।
जी। बिल्कुल।
और ये सारा देश जानता है कि किस तरह से मुगल काल में आतताइयों के द्वारा हिंदू धर्म स्थानों को नष्ट करके मस्जिदें बनाई गई थी। उसकी एक लंबी श्रृंखला है। सारी अगर मंदिर मंदिर ढूंढे जाने लगे और सारे इस तरह के विवाद आ गए तो बहुत तस्वीर बदल जाएगी।
जी।
फिलहाल जो प्रमुख स्थान है, राम जन्मभूमि का फैसला सुप्रीम कोर्ट से आ चुका, निर्माण जारी है।
जी।
काशी का विषय है, मथुरा जन्मभूमि का स्थान का विषय है, श्री कृष्ण जन्मभूमि का। इसी तरह ताजमहल को लेकर के एक विषय आता है। किसी ने याचिका दाखिल की कि वहां के जो नीचे कमरे बंद है वो खुल जाएं, तो ऐसे में कमरे खोल करके अगर देश के सामने सच्चाई आ सकती है तो उसमें किसी को रुकावट नहीं बनना चाहिए।
जी। जी बिल्कुल। बिलाल जी
देश जानना चाहता है कि आखिर किन सच्चाइयों पे पर्दा डाला जा रहा है।
जी बिलाल जी, अगर राजनीतिक रूप ना दिया जाए, अगर आपका पक्ष जाना जाए, तो आप इस मामले में क्या कहेंगे?
सत्तर सालों में कांग्रेस ने जो इतिहास हमें पढ़ाया,
क्योंकि यहाँ पे हमने सभी से चर्चा करने के लिए सभी को आमंत्रित किया है, शांतिपूर्ण ढंग से हम इस मुद्दे के ऊपर चर्चा करना चाहते हैं, तो आप बाकी मुद्दों को आज हटा दीजिए। अगर हम बात करें इस वक्त काशी, मथुरा, आगरा की, तो उस पर आपकी क्या राय है?
देखिए, ये भारतीय जनता पार्टी के लोग हैं और जनवरी में ये हिजाब का मुद्दा उठाते हैं, फरवरी में कश्मीर फाइल्स का मुद्दा उठाते हैं, मार्च में लाउड स्पीकर हनुमान चालीसा का मुद्दा उठाते हैं। इनके पास नए नए मुद्दे तैयार रहते हैं हर महीने में। तो मैं यही कहूँगा कि ये असल मुद्दे पे नहीं बात करते हैं और ये लोगों को बस भटकाने का काम करते हैं। और जनता अभी नहीं, जब सब कुछ खो चुकी होगी तब ये समझेगी। अभी हमारी उत्तर प्रदेश की जनता बहुत सीधी और बहुत भोली है। अभी देखिए ये राशन वाला मुद्दा इनका आया है कि वसूली की जाएगी, एक तरफ बांटते हैं एक तरफ।
हम मुद्दे से नहीं भटकेंगे, हम इसी मुद्दे पर रहेंगे।
देखिए ये कोर्ट का फैसला है, कोर्ट में चला गया मामला, वो विचाराधीन है।
जी जी जी
चालीस परसेंट उसकी आज जांच हो गई है और अभी जो भी बचा हुआ है ये कल के आदेशानुसार जो कोर्ट का फैसला आएगा उसको सम्मान सर्वोपरि होगा।
जी। सरकार की भूमिका को किस तरह देखते हैं आप इस मामले में?
सरकार देखिए, सरकार तो ये हिंदू मुस्लिम जब से ये सरकार बनी है तब से ये हिंदू मुस्लिम को बांटने में लगी हुई है। ये हमारा उत्तर प्रदेश है, यहाँ पे सारे लोग इससे पहले भी मिलजुल करके रहते थे और इसके एक थाली में खाते थे सारे लोग।
जी जी।
और ये जब से भारतीय जनता पार्टी की सरकार उत्तर प्रदेश में बनी है तब से हिंदू मुस्लिम में एकदम उनको जहर घोल दिया गया है, नफरत बांट दिया गया है कि लोग
ये आप कैसे कह रहे हैं, क्योंकि हमने तो अपनी डिबेट की शुरुआत में ही देख लिया, ऐसा कुछ भी नहीं है।
ऐसा आप आपके वहां कुछ दिख नहीं रहा है ना। आप बाहर निकलिए, लोगों का सर्वे करिए, लोगों के मानसिक का सर्वे करिए कि लोगों के दिमाग में क्या चल रहा है, कि इतना जहर घोल
जी।
शिखा जी, इनसे पूछिए कि समाजवादी पार्टी की सरकार में कितनी बार हिंदू मुस्लिम दंगे हुए?
दिया गया है कि लोग एक दूसरे लोग नफरत कर रहे हैं। समाजवादी पार्टी की सरकार में आप इतिहास उठा करके देख लीजिए, केवल विकास के एजेंडे पे और विकास पे फोकस किया गया। समझ रहे हैं आप? आप उसका उठा करके देखिए।
हिंदू मुस्लिम दंगे आपकी सरकार में नहीं हुए?
आप आप देखिए, भारतीय जनता पार्टी की सरकार जहां रहती है वहां दंगे नहीं होते हैं, जहां नहीं होती वहां दंगे कराती है भारतीय जनता पार्टी। मैं खुल करके कह रहा हूं,
समाजवादी पार्टी की सरकार में हिंदू मुस्लिम दंगे हुए कि नहीं हुए?
बिल्कुल नहीं हुए। कौन कहता है हिंदू मुस्लिम दंगे हुए?
मुजफ्फरनगर में हुए।
मुजा मुजफ्फरनगर में तो ये तो आपको भी पता है कि आपके पार्टी के नेता ने कराया,
मुजफ्फरनगर का दंगा क्या था?
नहीं, सरकार आपकी थी श्रीमान।
नहीं,
सरकार आपकी थी तो दंगे बताया तो अभी मैंने आपके इस चैनल के माध्यम से बताया कि जब जब जहां जहां बीजेपी की सरकार नहीं होती है वहां भारतीय जनता पार्टी के लोग दंगा कराते हैं।
मुजफ्फरनगर में हमारी सरकार थी, मुजफ्फरनगर में हमारी सरकार थी। जिस समय दंगे हुए समाजवादी पार्टी की सरकार थी। आजम खां के फोन पर अभियुक्त छोड़े गए, बहू बेटी सम्मान बचाओ पंचायत के बाद जब लोग लौट रहे तो उनको किस तरह गांव में काटा गया, उसके बाद दंगे भड़के, ये, ये, ये कई तथ्य छुपा हुआ है क्या?
और ये ये जब से आपकी सरकार बनी हुई है तब से क्या मुस्लिमों के साथ जितना अत्याचार हो रहा है, दलितों के साथ जितना अत्याचार हो रहा है, उस पर क्या आप बात करेंगे? क्या
आप देखिए, आप विषय देखिए, आप डिबेट को डिरेल करके
उस पर आप बात करेंगे? आंकड़ा देंगे? प्रतिदिन का जो बलात्कार, डेली बलात्कार की घटनाएं बढ़ती चली जा रही हैं, उस पर क्या आपका आपका क्या कहना है उस पर?
डिबेट को डिरेल करके मुद्दों से मुद्दे से भटकाइए मत।
नहीं, मैं असल मुद्दे पे बोल रहा हूं, आप मुद्दे पे भटका रहे हैं।
जिस विषय पे आपने बात करने के लिए चैनल ने रखा बुलाया गया है, उस, उस पर आप जवाब दीजिए।
मैं असल मुद्दे पे बोल रहा हूं, आप मुद्दे से भटका रहे हैं हमें।
आप आप जो जिन मुद्दों पे आप चर्चा करना चाहते हैं आप करिए, उसको कौन रोक रहा है आपको?
मैं जनता का सवाल कर रहा हूं, मैं जनता का सवाल कर रहा हूं, आप जनता से हट कर सवाल कर रहे हैं।
जो मुद्दा जो मुद्दा चैनल ने रखा उस पर आप उस पर चर्चा करिए,
नहीं, बिल्कुल हम तो जनता के हित का सवाल पूछ रहे हैं आपसे कि जनता के जो लाभ का फैसला है वो आप बताइए ना, वो आपने
बिल्कुल उठाइए, सारे मुद्दे उठाइए, सब पे जवाब दिया जाएगा।
गुलाब जी आप बताइए किसकी सरकार थी, आप जवाब दीजिए।
क्या क्या किया जनता के लिए?
आपने हमसे कहा?
जी आप जवाब दीजिए कि जब मुजफ्फरनगर के दंगे हुए थे तब किसकी सरकार?
जी बोलिए। नहीं, हमारी समाजवादी पार्टी की सरकार थी, लेकिन दंगा कराने वाला कौन था ये भी तो सोचिए आप।
यानी कि जो जिम्मेदार लोग होते हैं, जो जिम्मेदार लोग होते हैं वही दंगा कराते हैं।
आपने कितने लोगों को जेल भेजा? नहीं, आपने आपने भाजपा के कितने लोगों को जेल भेजा?
हम
अगर भाजपा इन्वॉल्व थी नहीं, अगर भारतीय जनता पार्टी अगर नहीं अगर
हमने समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री आदरणीय अखिलेश यादव जी ने जो जांच कराई, जो भी दोषी पाया गया सब जेल गए।
तो उसमें कितने कितने भाजपाइयों को आपने जेल भेजा बताइए,
जरूरी नहीं है कि भाजपाई अगर वहां दंगा कराए हो, कोई भाजपा का नेता भी हो सकता है, बड़ा नेता, अब हम नाम नहीं लेना चाहेंगे उसका।
तो नाम बताइए, नाम लीजिए, आप नाम लीजिए, बताइए, विवेक जी को
लेकिन जब सरकार में आप थे तो जिम्मेदारी आपकी थी सबको जेल भेजने की।
नहीं, माननीय अखिलेश यादव जी ने और कोर्ट ने जो फैसला दिया उस पर जो भी अपराधी थे, जो भी वहां दंगा फसाद उत्पात कर रहे थे, उनको जेल भेजने का काम किया है।
बताइए, क्योंकि विवेक जी से आपकी बात हो रही है।
जी
भारतीय वो क्या वो भारतीय जनता पार्टी के सदस्य थे जिनको आपने जेल भेजा?
भारतीय जनता पार्टी के सदस्य क्या, भारतीय जनता पार्टी के विधायक थे आपके मेरठ के, ये आपको भी पता है, मैं खुल करके बता रहा हूं इस आपके चैनल के माध्यम से।
तो विवेक जी इसका जवाब देंगे।
जी विवेक जी बोलिए।
शिखा जी,
जी
शिखा जी,
जी
मेरी आवाज आ रही है?
जी आ रही है विवेक जी।
इनसे पूछिए, मुजफ्फरनगर दंगे के बाद जो रिफ्यूजी कैंपों में मुसलमान रखे गए थे समाजवादी पार्टी की सरकार में, उनमें मुसलमानों के साठ बच्चे बुखार से तब मर गए जब अखिलेश यादव सैफई के एसी कैंप में आलिया भट्ट का डांस देख रहे थे।
जी,
उसमें किसको जेल भेजा था? इनसे पूछ लीजिए, इस बात का जवाब दे दें।
आप सैफई की बात बार बार कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं विकास की, हम बात कर रहे हैं अखिलेश जी के मेट्रो की, हम बात कर रहे हैं अखिलेश जी के स्टेडियम की, हम बात कर रहे हैं महिला सुरक्षा की।
आप आप मुद्दे पे बात ही नहीं करना चाहते हैं। अभी आप हिंदू मुस्लिम एकता की बात कर रहे थे, अभी आप दंगे से भाग रहे हैं, अभी आप दंग, दंगे में दोषियों पे कार्रवाई की बात कर रहे थे।
आप क्यों नहीं उस पर बात करते हैं? आप क्यों नहीं उस पर बात करते हैं? आप केवल हर मामलों में, हर मुद्दे में आपके हिंदू मुस्लिम रहता है।
अब मैं पूछ रहा हूं कि साठ बच्चे मुसलमानों के मर गए, उसमें किसको जेल भेजा था?
हम अपने मुद्दे से भटक रहे हैं, एक बार फिर राजनीतिक मुद्दों की तरफ चले गए हैं, तो मैं दोनों से ही आग्रह करना चाहूंगी कि हम अपने मुद्दे पे लौट आते हैं।
तो आप आप दांत दिखा रहे हैं।
उमाशंकर जी, हम एक बार फिर से काशी मथुरा और बाकी के मुद्दों पे लौटेंगे और जिस तरह से Gyanvapi का मुद्दा इस वक्त हम जिस पे चर्चा कर रहे हैं उसके बारे में जानना चाहूंगी कि यहाँ पे कोर्ट में ये केस तो चला गया है, जो निर्णय आएगा वो भी सर्वोपरि होगा, लेकिन जिस तरह से एक दिन पूजा की अनुमति है और अब रोजाना पूजा की अनुमति की मांग की जा रही है, तो बहुत अच्छा जवाब दिया है आजम जी ने, लेकिन क्या ऐसा संभव है कि वहां पे पूजा भी होगी और नमाज भी एक साथ पढ़ी जाएगी? क्या एक मिसाल बन सकती है?
देखिए, उन्नीस सौ सैंतालीस से जब से देश की आज़ादी मिली, कुछ वर्ग के लोग प्रभावी हुए।
जी।
उन्होंने समाज का, देश का, धर्म का, उन्होंने व्यक्तिगत स्वार्थ में हित का लाभ लेने का प्रयास किया।
जी
उन्होंने गलत इतिहास पढ़ाया। और सबसे अच्छी अच्छी बात यह है, कभी हमारे मित्रवर बंधुवर बगल में जो बैठे हुए हैं, बार बार उन्होंने कहा, और बल्कि मुझे लगता है देश का जो शिक्षित वर्ग है, समझदार वर्ग है, वो चाहे हिंदू हो चाहे मुस्लिम हो, सब चाहते हैं सारे विवाद निपट जाए।
जी जी।
अगर विवाद निपट जाएगा तो क्या होगा? देश का उत्थान होगा, देश का एजुकेशन का विकास होगा, देश के कैरियर में विकास होगा।
जी
आज देखने का प्रयास करें, आज पूरे प्रदेश में हम एक व्यक्तिगत तौर पर, कल मैं झांसी गया, परसों मैं गोरखपुर जाकर देखा, सुबह जाकर हम रात में लौट आए, इतना सड़कों का विकास हो रहा, इतने हाईवे बन रहे, मुझे लग रहा किसी गवर्नमेंट में काम नहीं हुआ। आज आप देखने का प्रयास करें, आज प्रदेश में देखें कहीं दंगे नहीं हो रहे,
नहीं, आप भाजपा के प्रवक्ता के रूप में बात कर रहे हैं।
आज कहीं फसाद नहीं हो रहे।
नहीं नहीं, वो अलग से बात
कहना क्या चाहता हूं, आज जहां तक बातें हैं, आज अगर सारी समस्याओं का समाधान हो जाए तो आज कल निश्चित फैक्ट्री बनेगा, कल उत्थान का, एजुकेशन का रास्ता क्लियर होगा, आज देश की समस्याओं का समाधान होगा, दंगे फसाद समाज के टेन परसेंट ऐसे लोग हैं, चाहे वो हमारे हिंदू भाइयों में भी हो सकते हैं, इस्लामिक समाज में भी हो सकते हैं, जैनियों में भी हो सकते हैं, बौद्धिस्टों में, सारे समाज में हो सकते हैं। कहना क्या चाहता हूं, अगर उनको हटा दिया जाए, उनके सामने समस्या क्या है कि अगर सारी समस्या का समाधान हो जाएगा तो कौन उनको पूछेगा? अगर कल समस्या विश्वनाथ मंदिर का, अगर Gyanvapi की समस्या समाधान हो जाती है तो निश्चित है प्रदेश के विकास में एक अलग प्रकार का पहचान बनेगा।
जी।
आज हमारे तमाम छात्रों को रोजगार के अवसर बनेंगे। कब तक ये समस्या चलेगी? जो बाबरी मस्जिद का मसला कितना लंबा चला,
पर ये समस्या कैसे बन गई? अभी तक तो सब समान रूप से चल रहा था।
सर, मस्जिद और मंदिर से हट करके आप ऊपर आएंगे तब आपको विकास दिखेगा ना।
देखिए जब तक मस्जिद का मुद्दा या बाबरी मस्जिद का जैसे लंबा वक्त चीरा चलता रहा और लोगों ने लाभ पर लाभ उठाते रहे, हर महीने दंगे भड़काते रहे, विदेशी पैसे लेते रहे, आज सबका सब रुक जाएगा और रुकेगा, विकास अपने आप दौड़ जाएगा। विकास तो हो ही रहा, खूब हो रहा विकास। मुझे लग रहा शायद आज इतना विकास है कि आज बच्चा बच्चा आज के डेट में वाईफाई का यूज कर रहा, नेट का यूज कर रहा, आज बच्चा बच्चा अंग्रेजी धारा प्रवाह बोल रहा, क्या चाहिए?
नहीं, ये ये भारतीय जनता पार्टी की कोशिश नहीं है। ये को नहीं नहीं नहीं, ये देखिए, ये
नहीं, एक हम पूरी सामाजिक बात कर रहे हैं, देखिए ये बीजेपी की
लेकिन एक
मामला ये
बात नहीं हो रही,
सबसे बड़ा नहीं, हम बार बार अपने मुद्दों से भटक जा रहे हैं, लेकिन जी
मामला है जो है मस्जिद का मामला है। इस मस्जिद के मामले में भारतीय जनता पार्टी का अपना विचार हो सकता है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के अलावा ये मन
सारी बातें कोर्ट के माध्यम से हो रही हैं,
जी
नहीं, कोर्ट का जब निर्णय आएगा
कोर्ट के माध्यम से हो
बिल्कुल
और हाँ जी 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 हाँ,
रही है, सारे दोनों पक्षों के लोग वहां पर लोग लगे हुए हैं और सारी व्यवस्था बड़ी पाक साफ हो रही है।
जी
पूरे टीवी चैनल में पूरे सब लोग देख रहे हैं कि वहां पर क्या हो रहा है।
ले, लेकिन जो जो
समस्या क्या आ रही है कि जो लोग नहीं चाहते कि सब होवे उनके सामने समस्या आ रही है, क्योंकि अगर चलता रहेगा मुद्दा बरसों बरसों उनको राजनीति करने का मौका मिलेगा,
जी जी
आपकी बात से मैं आपकी बात से आपकी बात से मैं आपकी बात से मैं सहमत हूँ।
बाहर से पैसा लेने का मौका मिलेगा, दंगे भड़काने का मौका मिलेगा, सब रुक जाएंगे।
जी
इसमें सबसे बड़ी बात है मैडम कि देश और देश के लोग सही मानों में बहुत परेशान हैं।
जी जी
उनको अपना मुद्दा, वो सबसे बड़ा मुद्दा है पेट। देखिए, पूजा भी बगैर खाली पेट नहीं होती,
नहीं हो सकता।
जी
नमाज भी कोई खाली पेट नहीं कर सकता, चाहे कितना बड़ा मौलाना हो। आज मसला है कि हम देश को किस तरह से आगे बढ़ाएंगे। क्या देश इसी तरह से चलेगा?
जी
क्या देश के लोग सिर्फ और सिर्फ सुबह से लेकर शाम तक मंदिर और मस्जिद के मामले में उलझे रहेंगे?
जी आजम जी, आपने मुझसे एक बात कही थी कि हमने दो पक्षकारों को, बीजेपी और सपा को क्यों बैठाया है, क्योंकि यहाँ पे बाईस में जो बवाल चल रहा है वो भविष्य पे भी कई सवाल खड़े कर रहा है, आगे चुनाव भी कहीं ना कहीं राजनीतिक रूप भी लेता जा रहा है। आपने जो बात कही मैं उन सभी चीजों से सहमत हूँ, लेकिन पक्ष रखना भी जरूरी है। क्या ये राजनीतिक रूप तो नहीं है कि कहीं ना कहीं ये सब मुद्दे उठा के राजनीति करने की कोशिश हो और यहाँ पे लोग आपस में लड़ रहे हैं, बवाल कर रहे हैं? कहीं कहीं तो शांति देखने को मिल रही है, लेकिन कुछ लोग जिनके मन में मतभेद भी तो उत्पन्न हो रहे हैं इन सब चीजों से, क्या कहेंगे?
मैडम मैडम बहुत हाथ जोड़ करके पूरे देश के सामने, चूंकि आपका चैनल पूरा देश देखता है, मैं निवेदन करना चाहता हूँ आपके माध्यम से।
जी
आपने बड़ा अच्छा सवाल उठाया कि क्या देश में इसी तरह के मुद्दों पर चर्चा होगी? क्या देश में बेरोजगारी पे बातचीत नहीं होगी? लेकिन मैं आपके चैनल के माध्यम से कह रहा हूं कि अगर कोई मसला है तो उस मसले का समाधान भी होना चाहिए।
जी जी
अगर कुछ लोग न्यायालय में गए हैं तो न्यायालय उनको भगा तो देगा नहीं, न्यायालय उनकी बात सुनेगा।
जी बिल्कुल।
वो जो पांच महिलाएं गई वहां पर हैं श्रृंगार गौरी के लिए, पूजा के लिए, उनका साफ साफ कहना है कि हमको डेली पूजा का मौका दिया जाए। तो सरकार नहीं बल्कि कानून ने कहा कि नहीं, बिल्कुल हम इसकी जांच कराते हैं, इसको देखते हैं। हम तो निवेदन करना चाहते हैं अपने मुसलमान भाइयों से कि वहां पर जो पूजा हो रही थी उन्नीस सौ अड़सठ में, वहां पर एक वो हुआ, गठबंधन हुआ, एक आपस में कांटेक्ट हुआ।
जी
उन्नीस सौ अड़सठ में ये तय किया गया कि साल में एक बार पूजा होगी। अब वो किस आधार पे और क्यों लोगों ने इस बात को मान लिया? संगठन ने, चाहे हिंदू हिंदू मुस्लिम संगठन ने या हिंदू हिंदू संगठन ने उन्नीस सौ अड़सठ के उस में क्यों इस बात को मान लिया कि साल में एक बार पूजा होगी?
जी
क्योंकि हम मैडम नहीं जानते कि उस वक्त जो आपस में अनुबंध हुआ था, जो एग्रीमेंट हुआ था उन्नीस सौ अड़सठ में, उसकी क्या शर्तें थी ना हम जानते हैं, शायद हमको नहीं पता है कि बगल में उनको पता है कि नहीं पता है, उनको पता है कि नहीं पता है, लेकिन कुछ शर्तों के साथ ये बात हुई थी।
जी
लेकिन अब श्रृंगार गौरी का मामला आ गया है, अब मामला महिलाओं का आ गया है, वहां पर कोई पुरुष नहीं है। आपको पता है कि ये जो है बहुत दिनों से पहले से ये आरोप लगता रहा भारत पर और भारत सरकार सरकार के लोगों पर कि हाँ महिलाओं का बहुत उत्पीड़न होता है, और वो चाहे कांग्रेस के ज़माने में रहा हो चाहे किसी की सरकार के ज़माने रहा हो, लेकिन सरकार, ये कोर्ट ने इस बात को संज्ञान में लिया कि नहीं, महिलाओं ने इस बात की आपत्ति की, क्योंकि श्रृंगार गौरी का जो कार्यक्रम है, जो पूजा है, वो टोटल महिलाओं के द्वारा की जाती है।
जी जी जी
हमने पांचों महिलाओं की बातें सुनी, उन्होंने कहा कि हम दरवाजे पे जाकर के चौखट की पूजा करके चले आए, ठीक है।
वो चाहती हैं, अब वो देखिए, अब उसमें हम नहीं जाना चाहते कि वो पॉलिटिकल है क्या नहीं है, क्योंकि वो पांचों को हमने जाना है कि वो पॉलिटिकल नहीं है।
जी बिल्कुल।
हमने बात कर लिया, मैंने देखा उनको, मैंने उनके विचार भी जान लिया।
हम्म। जी।
उन महिलाओं का एक ही मकसद है, काहे के लिए मुझको रोका जा रहा है भैया, क्यों रोका जा रहा है? श्रृंगार के लिए हमको क्यों रोका जा रहा है? पूजा के लिए हमको क्यों रोका जा रहा है? तो अगर उनको रोका जा रहा है तो समझ लो आधी आबादी को रोका जा रहा है। आबादी आधी आबादी कौन है? हिंदू, हिंदू महिला, हिंदू मुसलमान महिलाएं।
जी।
अगर महिलाओं का मामला होगा तो जैसे तलाक के मामले में, माफ कीजिएगा मैं इस मामले में तलाक को ला रहा हूँ, नहीं लाना चाहिए मुझे, लेकिन आ, सरकार के इस मसले का महिलाओं ने स्वागत किया, इस आर्डर का स्वागत किया महिलाओं ने, मुस्लिम महिलाओं ने, ठीक है।
जी। जी।
अब कानून में क्या प्रावधान है? महिलाएं पांच गई वहां पर, उन्होंने कहा कि मुझे मौका दिया, हम रोजाना वहां पर पूजा करेंगे, रोजाना पूजा पाठ करेंगे।
जी।
अगर उनको कोर्ट द्वारा यह आदेश दे दिया जाता है तो उसमें ना मुसलमान को कोई आपत्ति होगी ना किसी हिंदू को आपत्ति होगी।
जी।
लेकिन यह तोड़ फोड़ की राजनीति कोई आदमी, कोई भी जो है गंभीर हिंदू और गंभीर मुसलमान नहीं चाहता है कि फिर से फिर वही राजनीति हो, ये तोड़ा जाए वो तोड़ा जाए, देश में नफरत फैला जाए। ये बिल्कुल मामला नहीं है। पांच, ये श्रृंगार गौरी का उपासना का मामला है, सीधी सीधी बात है। अगर कोई आदमी कोर्ट के न्यायालय को बात करके जान ले क्या क्या किस तरह के से एप्लीकेशन वहां पड़ी है, वो श्रृंगार गौरी के उपासना को लेकर के है, वहां Gyanvapi मस्जिद को लेकर के तोड़फोड़ का मामला नहीं है।
जी।
अभी मामला यह है कि महिलाएं वहां पर रोजाना पूजा पद्धति के अनुसार पूजा कर सकती हैं कि नहीं, बस, और कोई बात नहीं।
जी। जी विवेक जी, ये मामला तो यहाँ पे समझ में आ गया कि यहाँ पे पूजा की बात चल रही है, लेकिन तहखाने खोलने की बात जो कही जा रही है, ताजमहल में बीस कमरे जो बंद हैं, उसके बारे में क्या कहेंगे?
देखिए, हमारे यहाँ जो पुरातत्व में मंदिर निर्माण की शैली है, सब में गर्भगृह का प्राविधान है
जी। जी।
और उन गर्भगृहों में मूर्तियां स्थापित होती हैं जिनकी विधिवत प्राण प्रतिष्ठा की जाती है।
जी।
उन मूर्तियों का नियमित पूजन भोग ये व्यवस्था है हमारी पर, परंपरा के अनुसार।
जी।
तो उन्नीस सौ अड़सठ में क्यों इस तरह का
इसी निमित्त जो
जो यहाँ पे कमरे खोले
इस तरह
यहाँ पे कमरे खोले
जा रहे हैं
की शर्तें क्यों रखी गई
जा रहे हैं Gyanvapi में,
Gyanvapi में, और जो मांग
उन्नीस सौ अड़सठ में? क्यों एग्रीमेंट किया गया
और जो मांग
ताजमहल में
उन्नीस सौ अड़सठ में?
ताजमहल में की गई है।
की गई है।
आप विवेक जी ये बता दीजिए कि उन्नीस सौ अड़सठ में जो भी एग्रीमेंट हुआ उस मामले में ऐसी कौन सी शर्तें हैं जो दोनों लोगों को स्वीकार थी, आज स्वीकार नहीं है? आज ये मुसलमानों को आप बता दीजिए, सिर्फ मुसलमानों को बता दीजिए, हिंदुओं को छोड़ दीजिए।
थोड़ा सा तेज बोलिए, आवाज बहुत धीमे आ रही है आजम जी।
मैं आपसे बता रहा हूं कि आप प्लीज अपने हिंदुओं भाइयों को यह बता दीजिए कि साहब उन्नीस सौ अड़सठ के बाद कौन सा एग्रीमेंट हुआ, कौन सा अनुबंध हुआ कि जिसमें साल भर के बाद मौका मिलेगा कि हिंदू महिलाएं वहां जाके पूजा करें। ये तो उसी समय बहुत शर्मनाक घटना है। अगर मैं वहां पर होता तो मैं कहता डेली पूजा करें महिलाएं। ये उन्नीस सौ अड़सठ में क्यों मान ली गई कि साहब साल साल में पूजा होगी? ये कौन सी शर्त है, ये कौन सी अलौकिक शक्ति है जिसके आधार पर ये, ये, ये एग्रीमेंट किया गया? मैं तो अगर आज की डेट में मैं कहता हूँ तो अगर कानून इसकी इजाजत नहीं देता, मैं नहीं जानता, अगर व्यक्तिगत रूप से मुझको इजाजत देना होता तो मैं कहता वहां महिलाएं डेली पूजा करती श्रृंगार गौरी का।
नहीं, बिल्कुल हम ये भी हम यही चाहते हैं कि वहाँ नियमित पूजन की अनुमति मिले और जो विषय है वो वहाँ का समाप्त हो।
जी।
और इस तरह से जो भी हमारे धर्म स्थान है जिनको तोड़ करके परिवर्तित करके इस तरह से मस्जिद बनाया गया है, ऊपर उन स्थानों का पुनर्स्थापन हो और उन पर दोबारा से पूजा अर्चना प्रारंभ हो सके।
तो वह सरकार के द्वारा आपके बुलडोजर की कार्रवाई क्यों नहीं हो रही वहां पर, बताइए आप?
इस
बुलडोजर की कार्रवाई होनी चाहिए ना, क्यों इतना देर किया जा रहा है?
जी
जब सरकार जो है दिन एंड there हर चीज का मामले का हल करके बुलडोजर के द्वारा कार्रवाई कर रही है, तो इसमें बुलडोजर क्यों नहीं चल रहा वहां पर?
नहीं, देखिए, हर विषय का सरकार चाहे हिंदू पक्ष संविधान के दायरे में पटाक्षेप चाहते हैं।
ये सरकार की तरफ से आपको जवाब देना, पर वहां पर बुलडोजर क्यों नहीं चल रहा? मैं चाहता हूं कि वहां बुलडोजर चले, नहीं बुलडोजर वहां क्यों नहीं चल रहा, आप बताइए।
नहीं, संविधान के दायरे में यदि आवश्यकता होगी तो भी होगा।
हम्म
आज चूंकि दोनों पक्षों ने सहयोग किया, ये नौबत नहीं आई।
हम्म तो क्या आप मानते हैं कि आने वाले दिनों में अगर कोई आपत्ति होगी तो बुलडोजर चलेगा?
अगर कोई पक्ष जी जी
बुलडोजर चलेगा वहां पर?
नहीं, यदि कोई पक्ष सहयोग नहीं करेगा, इस तरह से आपत्ति करेगा अनावश्यक और कोर्ट के आदेश में बाधा बनेगा तो उस पर कार्रवाई की जाएगी।
हम्म इसका मतलब बुलडोजर चलेगा वहां पर।
यदि कोर्ट के आदेश की अवहेलना होगी, कोर्ट के आदेश के पालन में कोई पक्ष रुकावट बनेगा तो उस पर कार्रवाई सरकार करेगी।
यानी विवेक जैसे फैसला चाहते हैं। मैं बिलाल जी आपसे जानना चाहूंगी, जैसे बाईस में राम मंदिर बन गया, उसका क्रेडिट बीजेपी ने ले लिया, अगर ये Gyanvapi का मुद्दा भी सुलझ जाता है, अनुमति मिल जाती है पूजा करने की, तो इसका क्रेडिट भी मिलेगा और चौबीस में ये मुद्दा बन जाएगा।
देखिए, ये ये आस्था का प्रतीक है, ये कोर्ट का मुद्दा है और यहाँ पे नहीं, बीजेपी तो हर मामले को भुनाती है।
जी, लेकिन इसको बीजेपी भुना भी तो सकती है।
वो तो जब राम मंदिर और मस्जिद को लेकर के राजनीति कर सकती है तो हर मामले को भुना सकती है, क्योंकि जब हमारे दिल में राम बसते हैं, हमारे दिल में रहीम बसते हैं, तो जब हम सबको मानते हैं तो फिर उनको लेकर के हमें राजनीति नहीं करनी चाहिए। और राजनीति अगर जो कोई करता है तो उन्हें पहले शर्म आनी चाहिए कि बीच में धर्म का मुद्दा ना लाया जाए।
जी।
तो इसलिए वो कोर्ट का फैसला था और जो कोर्ट का फैसला आया उसको सब माने, सम्मान स्वरूप ही रहा कि भाई वो मंदिर की जमीन है, हम बेशक उस पे से हट गए और बिल्कुल कोई बवाल नहीं, शांतिपूर्वक वो उनका था, वो ले लिया उन्होंने।
जब आज जब आ,
लेकिन ये हर बात पे ये मंदिर मस्जिद, एक सौ तीस करोड़ की जनता हमारे पूरे भारत में केवल हिंदू मुस्लिम मंदिर मस्जिद सबको उलझा करके ही क्यों रखा है, क्यों उलझा करके रखा है आखिर?
जी
क्योंकि सात करोड़ वाला देश जो है, जापान, फ्रांस, ये सब आपके रफेल बना रहे हैं वहां के लोग, और एक सौ तीस करोड़ की जनता हमारे भारत मुल्क की है, वो केवल हिंदू मंदिर मस्जिद में क्यों उलझी हुई है? ये हमारा सवाल है।
जी, ये एक बड़ा सवाल है कि इसी वक्त ऐसा क्यों हो रहा है। उमा शंकर जी, मैं आपसे राय जानना चाहूंगी, बार बार ये चीजें उठ रही हैं, सिर्फ एक जगह का नहीं, दो जगह का नहीं, और अगर हम इस हफ्ते की बात करें उत्तर प्रदेश में कई ऐसी मस्जिदों को लेके ये बात उठ चुकी है, मांग उठ चुकी है कि वहां पे मंदिर के अवशेष हैं, मूर्तियां हैं, वहां पे पहले मंदिर हुआ करता था। इस तरीके की चीजों को लेके आप क्या कहेंगे?
देखिए, अभी बंधुवर ने कहा जापान की बात कहा, तो जापान का जब देखने का प्रयास करें या अमेरिका आदि देशों का देखने का प्रयास करें, वर्ल्ड में दो तरह के लोग ज़्यादा हैं, ईसाई में ईसाई से संबंधित लोग हैं और मुस्लिम राष्ट्र से।
जी।
मुस्लिम राष्ट्र में अगर कोई गलती करता है तुरंत दंड दिया जाता है। ईसाई राष्ट्रों में कोई गलती करता है तो वहां पर जुर्माना लगा दिए जाते हैं, फाइनेंशियल, वहां गलतियां जल्दी नहीं होती। हिंदुस्तान की कुछ ऐसी व्यवस्था रही और हिंदुस्तान के शासन में कुछ ऐसे लोग प्रभावशाली बने रहे जिन्होंने अपने स्वार्थ के लिए अपने स्वार्थ के लिए जिन्होंने देश को लड़ाने का षड्यंत्र रचा।
फिर फिर आप फिर आप क्यों कहते हैं फिर आप क्यों कहते हैं नहीं फिर आप क्यों कहते हैं कि हमारा हिंदू खतरे में है?
परिणाम क्या निकला कि सिर्फ हिंदू मंदिर मस्जिद को लेकर लड़ाते रहे।
सरकार आपकी, प्राइम मिनिस्टर आपका, मुख्यमंत्री आपका, फिर भी हिंदू खतरे में है।
और एक बात याद रखें, जब तक मंदिर का मस्जिद का मुद्दा जब तक नहीं निपटेगा, जब तक मस्जिद नहीं निपटेगा, जब तक जब तक ये समस्या नहीं निपटेगी देश का विकास नहीं होगा।
आठ सौ बरस मुगलों ने राज किया तब हिंदू खतरे में नहीं रहा, तीन सौ बरस ईसाइयों ने राज किया तब हिंदू खतरे में नहीं रहा, आज हिंदू खतरे में कैसे हो गया?
तब तक देश का विकास नहीं होगा जब तक ये समस्या चलेगी। अब देश का जो जागरूक वर्ग है, जो पढ़ा लिखा वर्ग है, वो चाहता है कि समस्याएं मिटे और फिर देश का विकास शुरू हो। जहां ये मिटी आप देखिएगा अपने आप उन्नति होने लगेगा। आज रेट में हर व्यक्ति घर से निकलता है, बिल्कुल शुरू होना चाहिए, होना ही चाहिए,
मथुरा अब शुरू होने वाला है, अगले महीने से मथुरा शुरू होने वाला है, उसके अगले महीने से कुतुब मीनार शुरू होने वाला है, सब शुरू होगा।
वो भी होना चाहिए।
फिर लाल किला शुरू होगा, गौतम बुद्ध नगर शुरू होगा, फिर पाकिस्तान शुरू होगा, फिर राशन, फ्री राशन शुरू होगा।
जो भी देश में जो लोगों ने भी, जिन लोगों ने भी देश को अगर गुमराह करने का प्रयास किया, दिग्भ्रमित करने का प्रयास किया, जिन्होंने इसको रोजी रोटी का कारक बनाया लड़ा भिड़ा करके, अगर उनकी समस्या मिट जाए तो इसमें बुराई क्या है?
अभी देखते जाइए क्या क्या होता है।
अगर मिटे दो चार साल पांच साल के अंदर लग रहा है कि सारी समस्या अपने आप मिट जाएगी, मिट जाएगी तो देश का विकास अपने आप होने लगेगा। आपको याद होगा देश का पी एम अक्सर जब भी कहीं हम लोग पढ़ते थे मैगजीन में, पेपर में, वर्ल्ड के सामने, अमेरिका के सामने खड़ा रहता था कर्जा मांगने के लिए। आज कम से कम भारत किसी के सामने कर्जा नहीं मांग रहा। आज सम्मान बढ़ा हुआ देश का। आप देखने का तो प्रयास करें, जो बच्चे जो बच्चे अमेरिका में पढ़ते हैं, जो बच्चे सऊदी अरब में पढ़ते हैं, जो बच्चे दुबई में काम करते हैं, आप उनसे पूछने का प्रयास करें, वो बच्चे मिलते हैं, कहते हैं गर्व के साथ हमें बड़ा सम्मान मिल रहा है, क्योंकि आज मैं इंडियन के तौर पर, हिंदुस्तानी तौर पर सम्मान पा रहा हूं।
भारत कर्जदार हो गया है, कर्जा मांग नहीं रहा है।
पहले हम लोगों की अर्जी को स्वीकार नहीं किया जाता था, बहुत हेय दृष्टिकोण से देखा जाता था।
आप जान लें, अगर जहां ये समस्याएं मिटी इस देश का उन्नति वह होगा। आज पूरा वर्ल्ड देख रहा हिंदुस्तान की समस्याओं का समाधान होते हुए परिणाम क्या निकला, जो दस परसेंट लोग हैं जो उन्नीस सौ सैंतालीस से लड़ाने भिड़ाने का काम करते रहे, वो सबके सामने समस्या दिखाई रही है, मिट रही है।
छप्पन इंच का सीना है, सबको लड़ा के
आपको याद होगा कश्मीर की समस्या, कश्मीर की
आजम जी, आजम जी
छप्पन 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 इंच छप्पन इंच का सीना है और सबको लड़ा के आपस में खुद जीना है।
समस्या जैसे मिटी, आज राम जन्मभूमि का मुद्दा लोग कहते थे कि मिट नहीं पाएगी, मिट गई। कोई नहीं लड़ रहा, कोई हिंदू
छप्पन इंच का सीना है,
ठीक है, हम
कोई हिंदू मुस्लिम।
आपस में लड़ा करके अपने
मुद्दे पे वापस आएंगे, मुद्दे
आज आज
खुद जीना है।
पे वापस आएंगे, पॉलिटिकल मुद्दे पे नहीं जाएंगे, पॉलिटिकल मुद्दे पे नहीं जाएंगे जी।
आप देखें, आज आप यहीं देखें, कहीं लड़ाई नहीं हो रहा, कोई विवाद नहीं हो रहा, कोई मुद्दा नहीं। आप देखिए Gyanvapi वाला हो रहा, कितना आसानी से हो रहा, कितना शांतिपूर्ण ढंग से हो रहा। न अभी तक देखें पूरे प्रदेश में, हिंदुस्तान भर में कहीं भी दंगे नहीं हो रहे हैं, कहीं लाठी नहीं चल रही, कहीं तलवार नहीं चल रहा, कितना शांतिपूर्ण। क्यों? कि पढ़े लिखे लोग उसमें इन्वॉल्व हो गए हैं, और जब पढ़े लिखे लोग इन्वॉल्व होंगे समस्या अपने आप समाधान। सबके सामने वीडियोग्राफी हो रही है, सबके सामने कोर्ट के निर्देश से हो रहा है, और जहां वो हुआ सबके सब रोजगार।
आपने तो रोजगार भी छीन लिए।
कौन से रोजगार पांच साल पहले कौन से रोजगार था?
बिलाल जी, आप बार बार बाकी मुद्दे क्यों ले आ रहे हैं इस डिबेट में?
पांच साल पर जब आपकी गवर्नमेंट थी तो कौन से बड़े रोजगार थे? किसके सामने कौन समस्या आपने मिटा दिया था? देखें वो सब बातें लड़ने भिड़ने की बातें हैं।
उमाशंकर जी, हम अपने मुद्दे पे वापस आएंगे, बिल्कुल सारे मुद्दे हम उठाते हैं, वो बाकी दिन उठाते हैं, लेकिन आज हम जिस मुद्दे पे हैं हम उस मुद्दे पे फाइनल कमेंट हम आपसे चाहेंगे आजम जी।
बिल्कुल हम लोग अपनी बातों पर हैं, बिल्कुल।
जिस तरह से पहले विदेशी लोग आए, हमारे देश पे आक्रमण किया, हमारे मंदिरों को तोड़ा और अपने अपनी आस्था के स्थल बनाए, अगर उन चीजों को देख के हम आज देखा जाए और जिस तरह से नाइनटीन फोर्टी सेवन में भी ये चीज आ गई कि जो नाइनटीन फोर्टी सेवन के बाद मंदिर मस्जिद बने उसमें कोई बदलाव नहीं किया जाएगा, एक बार फिर से ये जो मांग उठ रही है, अगर इन सब चीजों को, तमाम चीजों को देखा जाए तो किस तरह का फैसला आ सकता है? और अगर इसमें साबित हो जाता है कि जो मस्जिद बनी है वहां पे मंदिर था, तो क्या इसे स्वीकार तो किया जाएगा, लेकिन इस बात को भी माना जाएगा कि हाँ वहां पे मंदिर थे? और आपका क्या मत है इन सभी चीजों को देखते हुए, इतिहास को देखते हुए?
देखिए, मैं इतिहासकार तो नहीं हूँ, लेकिन देश लेकिन मैं नहीं नहीं मैं देश के कानून को जानता हूँ।
जी, एक सवाल ये भी उठ रहा है कि क्या गलत इतिहास पढ़ाया गया है? जी।
इसमें दो बातें हैं। इसको धार्मिक रंग देने में दो गलतियां भी हुई हैं जो कि नहीं होनी चाहिए। एक तो जो वकील कमिश्नर होते हैं उनका काम होता है कि जा करके जो आदेश कोर्ट से हो उसको पूरा करें।
जी।
अगर वो पूरा कर लेते हैं तो जा करके रिपोर्ट दें।
जी।
अब वकील कमिश्नर जब लड्डू खाएंगे, लड्डू खिलाया जाएगा कि आज हमको सफलता मिल गई वीडियोग्राफी करने की, तो ये लड्डू खाने की जरूरत नहीं उनकी थी।
जी।
ये उन्होंने का, देश के कानून का अनुपालन कराया था।
बिल्कुल।
अगर आप लड्डू खाएंगे तो कहीं ना कहीं से नफरत फैलेगी कि लीजिए साहब, वकील साहब ने वकील साहब गए वहां पर, उनको इजाजत मिल गई, उन्होंने वीडियोग्राफी कर लिया तो उनको लड्डू खिलाने लगे लोग।
जी। जी।
यही से राजनीति पैदा होती है।
बिल्कुल।
दूसरी बात होती है, कुछ बातें सामाजिक होती हैं और कुछ बातें राष्ट्रीय हित में होती हैं। राष्ट्रीय हित में वो बातें होती हैं जिसमें सबका लाभ हो, राष्ट्रहित सर्वोपरि।
जी बिल्कुल।
जैसे एक कानून बना उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद कोई भी इस तरह के मसले नहीं उठाएंगे,
जी बिल्कुल, इस तरह के मसले नहीं होने चाहिए और सौहार्द बना रहना चाहिए।
नहीं नहीं होने चाहिए, सौहार्द बना चाहिए।
बिल्कुल जी
लेकिन लेकिन हमारे अस्सी करोड़ हिंदू भाई
जी, कम शब्दों में आपका आंसर चाहेंगे, समय कम है।
हैं, मैं उनकी बात ही कर रहा हूं, हमारे अस्सी करोड़ हिंदू भाई हैं, उनका भी एहतराम हमको करना है।
जी
हम भारत में रहे, हम पाकिस्तान नहीं गए।
जी
पाकिस्तान को क्यों लात मार दिया मुसलमानों ने कि नहीं, उनको लगा कि भारत अच्छा है, भारत में ही मुझको रहना है और भारत में मुझको मरना भी है।
जी बिल्कुल।
ऐसे में कानून से उठकर एक सामाजिक और राष्ट्रीय हित की बात होनी चाहिए, जो कि हमारे हिंदू भाइयों को कहीं से अगर नुकसान हो रहा है, उनकी पूजा पद्धति में बाधाएं उत्पन्न हो रही हैं, तो वहां पर हमारे मुसलमान भाइयों को खड़ा होकर के उनके मार्ग को प्रशस्त भी करना है।
बिल्कुल।
वो चीज कानून से ऊपर उठ के होनी चाहिए।
जी ठीक है, बिल्कुल ठीक है, ठीक है
कानून खुद दबाव में आएगा। जब कानून तब दबाव में आएगा जब पार्लियामेंट बैठेगी और पार्लियामेंट कहेगी साहब जो उन्नीस सौ सैंतालीस वाला कानून था वो गलत था, और आज हमारे मुसलमान भाई कह रहे हैं कि नहीं, हमारे हिंदुओं हिंदू भाइयों के रास्ते में जो रोड़ा पूजा के लिए किया जा रहा है उसको हटा दिया जाए, इसके लिए मुसलमान तैयार है।
जी बिल्कुल, सौहार्द का माहौल रहना चाहिए, कोर्ट के आदेश का पालन करना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और सभी मेहमानों का अपने पक्ष रखने के लिए। हमारे साथ आज की डिबेट में विवेक श्रीवास्तव जी बी जे पी से, बिलाल खान जी सपा से, आजम खान जी मुस्लिम स्कॉलर के तौर पर और उमा शंकर जी हिंदू स्कॉलर के तौर पर हमारे साथ जुड़े थे। सभी ने अपना अपना पक्ष रखा और निष्कर्ष यही निकला है कि सौहार्दपूर्ण माहौल बना रहना चाहिए देश में, भाईचारे के साथ जो भी कोर्ट का फैसला आए उसका सम्मान करना चाहिए। फिलहाल आज की वीकेंड चर्चा में इतना ही। तमाम देश दुनिया की खबरों के लिए देखते रहिए prime tv.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime tv, सच साहस सरोकार।